नमस्कर दोस्तों, सीजी सरकारी चौब योटूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है आज ही जोड़े हम बात करने वाले 36 गड़ के दो भी भाग में भरती के लिए फिक ग्यापन जारी करते गए तो इन पदों के लिए कौन-कौन विएदन कर सकते हैं, सेक्टरी के उग्यता क्या होना चीए, किस प्रकार से आप लोग का चैन किया जाएगा दोस्तों, मैं आप लोग को पूरी डिटेल से जुड़ों में इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूँ तो वीडियो को सुरू करते हैं, पहला विग्यापन जारी के एक जिला पर योजना कालाय समगर सिच्छ जिला महा समुन 36 गड़ के द्वारा जिसके अंतरगर दोस्तों भरती के लिए विग्यापन जारी क्या गए है जो भी एक्छु का भ्यारती अवेदन करना चाहते हैं, 20 दिसंबर 2022 तक अवेदन कर सकते हैं और दोस्तों आप लोग यहां पर पत का नाम देख सकते हैं, कौन सा पत पर भरती के लिए विग्यापन जारी क्या गए है फीजियो थेरपीस्ट के एक पत पर भरती किया जाएगा और इस पीज थेरपीस्ट के भी एक पत पर भरती किया जाएगा टोटल दो पदों पर भरती के लिए विग्यापन जारी क्या गए है अब दोस्तों बात कर लेते हैं इन पदों के लिए सेक्षली के उग्यता क्या मागगे है फीजियो थेरपिस्ट के लिए सैक्षली क्यों गता होंची सास के मानतप्राव संसा से बैचलर और फीजियो थेरपी डिगरी कोर्स के हुआ होना चाहिए और भारतिय पुनवास परिसद आर सी आई में जीवित पंजियन होना अनिवार है जो आप लोगो जानना बहुत जरूरी है जो भी एकचो का भ्यार थी इन पदों के लिए अवेदन करना चाहते हैं वे सैक्षुरी के उग्यता के परमार पत्र को अवेदन पत्र के साथ अटैच करकी जिला पर योजना कारलाय समगर सिक्षा पुलिस अधिक्षा कारलाय के बा अटैच करना है सलन करना है आप डिटील से बताया गया है और दोस्तों इसी विग्यापन के नीचे जो अवेदन पत्र का प्रारूप है वो सलगन है अटैच है आप लोग यहां पर देख सकते हो इसे अच्छे से पढ़ने के बाद ही आप लोग इन पदों के लिए अवेद डांक के माद्यम से अवेदन कर सकते हैं और दोस्तों आप लोग यहां पर पत का नाम देख सकते हो योग सहायक के टोटल दो पत पर भरती किया जाएगा प्रतीमा वेतन दिया जाएगा आठ हजा रुपे और योग सहायक के लिए नुंतम जो सेक्षरी के अध्यता मांगा आठवी पास मांगा गया है जो भी एक्षो का भ्यारती अवेदन करना चाहते हैं उनके लिए नुंतम आयू 18 वर्स और अधिक्तम आयू 40 वर्स होना चाहिए अब दोस्तों बात के लिए थे हैं चैन पर के के बारे में किस परकार से आप लोग का चैन किया जाएगा तो दो दोस्तों योग सहाय के पत के लिए जो 36 वड़ में रहने वाले मूल निमासी हैं वो अवेदन कर सकते हैं तो दोस्तों जो भी महत्पुर्ण इंपड़न पॉइंट था जो आप लोग को जानना बहुत जरूरी थो मैंने आप लोग को बता दिया है अगर आप लोगों को इस में कमेंट करके पूछ सकते हूँ वीडियो देखने के लिए धन्यवाद